नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों लास्ट कुछ दिनों से आप Glanza की वीडियोस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्यार दे रहे हैं, सबसे पहले तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अब बात करते हैं आज की वीडियो की। तो दोस्तों Baleno और Glanza को लेके आपके काफ़ी सारे डाउट्स मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दिए हैं और ये वीडियो भी रहने वाली है इन दोनों ही गाड़ियों पे। प्लस साथ ही बात करेंगे और कुछ गाड़ियों की इसी वीडियो के अंदर, जैसे कि मारुति सुजुकी की Dzire, मारुति सुजुकी की Swift, मारुति सुजुकी की अर्टिगा और मारुति सुजुकी की Ciaz की। दोस्तों बेसिकली ये वीडियो रहने वाली है Upcoming CNG cars के ऊपर। दोस्तों कई सारे वीडियोस आपने देख लिए होंगे, कई सारी जानकारी आपने ले ली होगी और कल से तो मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे हैं कि क्या Baleno का या फिर Glanza का CNG variant आ सकता है या फिर नहीं। तो दोस्तों आपको बता दूं कि जी हाँ, मारुति Baleno और साथ ही साथ टोयोटा Glanza के CNG variants plan किए जा रहे हैं। अभी कुछ ही टाइम पहले रिपोर्ट्स के दौरान ये पता लगा था कि मारुति अब प्लान कर रहा है कि नेक्सा की कुछ गाड़ियों के अंदर भी आपको CNG provide कराए। तो सबसे पहले तो आती है आपकी इग्निस। इग्निस के अंदर CNG के अभी ना ही टेस्टिंग म्यूल पाए गए हैं और ना ही कोई ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं। बट अगर बात करते हैं रिसेंटली लॉन्च Baleno 2022 की, तो जी हाँ दोस्तों, मारुति के पूरी तरह से प्लान है कि Baleno 2022 के अंदर प्रीमियम हैच सेगमेंट में पहली बार CNG उतारे और कहीं ना कहीं अगर मारुति ऐसा काम करता है तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी रहने वाली है। चलिए दोस्तों, ये तो बात हो गई Baleno की, और ऊपर चलते हैं नेक्सा रेंज में। तो आपको पता है Ciaz. अब दोस्तों Ciaz उसी 1.5 लीटर इंजन के साथ आती है जो अर्टिगा में लगा आ रहा है और अर्टिगा CNG आप जानते ही हैं काफ़ी अच्छी तरह से सक्सेसफुल गाड़ी हुई है। तो अगेन अगर मारुति Ciaz में CNG लेके आ जाता है तो वो एक तरह से पहली इस सेगमेंट की सेडान होने वाली है और अभी के हिसाब से बात करें तो एक्सक्लूसिव सेडान होने वाली है जो कि फैक्ट्री फिट CNG के साथ आपको मिलेगी। अच्छी एवरेज के साथ साथ आपकी जेब पे भी कम भारी पड़ेगी। चलिए दोस्तों, ये तो बात हो गई नेक्सा की गाड़ियों की। उसके अलावा अगर बात करते हैं तो XL6 का एक फेसलिफ्ट आने वाला है, ऐसे कुछ लीक्स आ रहे हैं। और साथ ही बात करते हैं अपनी S cross की, तो S cross की फेसलिफ्ट की कुछ डिटेल्स आपने कुछ महीने पहले देखी होंगी, बट उनके ऊपर अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है। चलिए दोस्तों, ये तो बात हो गई नेक्सा रेंज की। अब आ जाते हैं मारुति रेंज की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कुछ ही टाइम पहले अभी सिलेरियो लॉन्च करी गई थी और साइलेंटली सिलेरियो का CNG variant भी लॉन्च कर दिया गया था। उसके बाद आपने अभी रिसेंटली मेरे ख्याल 10 से 15 दिन हुए हैं इस न्यूज़ को, और आपने देखा होगा कि मारुति सुजुकी Dzire के अंदर भी CNG आ चुकी है। तो दोस्तों अगले एक महीने के अंदर अंदर मारुति सुजुकी की Swift, उसके अंदर भी CNG आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। इवन कुछ डीलर्स बुकिंग एक्सेप्ट कर रहे हैं और एक तरह से मैं ये कह सकता हूँ कि अब मारुति इलेक्ट्रिक में एंटर करने से पहले पूरा गेम खेलेगा CNG के ऊपर। तो दोस्तों इन सभी चीज़ों को देखते हुए और अब आपको बता देता हूँ Baleno में आने के चांसेस क्यों हैं CNG के। तो दोस्तों जो 1.2 लीटर का इंजन अपडेटेड Dzire के अंदर आ रहा है, अपडेटेड Swift के अंदर आ रहा है, वही सेम इंजन आपको दिया जा रहा है Baleno के अंदर। तो ज़्यादा मॉडिफिकेशंस नहीं करने पड़ेंगे कंपनी को और ईजीली Baleno के अंदर CNG provide कराई जा सकती है। अब दोस्तों जहां बात आती है Baleno CNG की, तो SCNG range होती है मारुति की, और वहीं आप अगर बात करते हैं टोयोटा की तो eCNG range Toyota भी लेके आएगा। उनकी वेबसाइट पे भी ये चीज़ लीक हो गई है। बाकी दोस्तों कब तक आएगी इसका कोई आइडिया अभी तक नहीं है। बात करते हैं अगर और एस्पेक्ट्स की, तो दोस्तों वो इंजन काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, 1.2 लीटर का K series engine CNG के साथ, तो आपको उस चीज़ की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा अगर बात करते हैं और चीज़ों की, तो उसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी पावर पिकअप तो देखने को मिलेगी ही मिलेगी। बात करते हैं अगर बूट स्पेस की, तो दोस्तों Dzire और Baleno दोनों सेम लेंथ की कार हैं, दोनों अंडर सब 4 मीटर सेगमेंट आती हैं और दोनों के अंदर ही आपको ठीक ठाक बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा CNG के बाद भी। दोस्तों Dzire CNG already launch हो चुकी है अपने VXI और ZXI variants के अंदर, तो हमें उम्मीद है कि Baleno के अंदर भी कहीं ना कहीं सिग्मा वेरिएंट में CNG आने के चांसेस कम है। हालांकि हम चाहते हैं अगर सिग्मा वेरिएंट में CNG आ जाए तो उससे बढ़िया कोई वैल्यू फॉर मनी डील नहीं रहने वाली, बट डेल्टा और जेटा वेरिएंट में ज़रूर CNG आने के चांसेस हैं। वहीं बात कर लेते हैं Glanza की, तो दोस्तों Glanza के अंदर ई वेरिएंट में जैसा कि आपको बताया सिग्मा में आने के चांसेस कम है, तो हो सकता है Glanza के अंदर भी ई में ना आए, बट मिडल के दो वेरिएंट में S और G variant में आपको CNG ज़रूर देखने को मिलेगी। अब दोस्तों आपको बता देता हूँ कि ये वेरिएंट्स का अंदाज़ा मैं किस तरीके से लगा पा रहा हूँ, और ये आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि ये जो मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ क्या ये सही है या फिर ये गलत है। दोस्तों जो अभी तक मैंने देखा है, जब से टियागो और टिगोर लॉन्च हुई है तो मारुति कहीं ना कहीं ज़्यादा वेरिएंट्स में और बेहतर वेरिएंट्स में अपनी CNG लेके आ रहा है। दोस्तों छोटी गाड़ियों में जैसा कि रिसेंटली अपडेटेड वैगन are में हमने देखा LXI और VXI variant के अंदर CNG के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। वहीं रिसेंटली लॉन्च Dzire में हमने देखा कि VXI और ZXI variants के अंदर CNG available है। अब दोस्तों मारुति हमेशा से हमें प्रोवाइड कराता था LXI CNG lower variants में और VXI CNG upper variants में। इसका भी एग्जाम्पल दे देता हूँ। तो दोस्तों वैगन are, Celerio वगैरह पहले सिर्फ LXI CNG आया करती थी और अपनी Dzire वगैरह और अर्टिगा जो आती है ये दोनों गाड़ियाँ हमेशा से VXI CNG आती थी। बट दोस्तों अब लोअर वेरिएंट्स के अंदर L के साथ साथ V variant add कर दिया गया है और अपर वेरिएंट्स के अंदर V के साथ साथ Z variant भी ऐड कर दिया गया है। तो दोस्तों इसमें बहुत बड़ा हाथ है टाटा के CNG variants लाने का। चलिए दोस्तों ये तो बात हो गई। अब प्रीमियम कार है Baleno तो उसमें आने के चांसेस नहीं है लोअर वेरिएंट के अंदर CNG, तो यानी कि यहाँ पे V और Z वाला पैटर्न फॉलो होगा। अब दोस्तों क्योंकि ये नेक्सा की गाड़ी है इसमें V और Z वाला पैटर्न नहीं है, तो यहाँ पे जो पैटर्न फॉलो होगा वो होगा डेल्टा और जीटा वाला। चलिए दोस्तों ये तो हो गई इन गाड़ियों की बात। साथ ही साथ मारुति ने प्लान किया कि वो Brezza के अंदर भी CNG लेके आएंगी और अगर Brezza के अंदर CNG आती है तो वो पहली SUV होने वाली है इंडियन मार्केट की जो फैक्ट्री फिट CNG option के साथ आएगी।
दोस्तों, होप करता हूँ आपको कुछ क्लैरिटी दे पाया हूँ ये CNG वाले पार्ट पे। मैंने यहाँ पे कोशिश करी है कि मारुति की सभी गाड़ियाँ एक ही साथ एक ही वीडियो में कवर कर दूँ, आने वाली भी और जो आ चुकी हैं वो भी, और मारुति की क्रोनोलॉजी, मारुति का पैटर्न समझ लूँ ताकि आपको भी समझाने में बेहतर रह सके। दोस्तों, अगर आपको वीडियो समझ आई हो, पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने कमेंट्स में थॉट्स बता के जाइएगा कि क्या इंप्रूवमेंट करी जा सकती है आने वाले वीडियोज़ के अंदर। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।